आगे बढ़ते हैं, CS Sudhansh Pant ने प्रदेश के सबसे बड़े SMS अस्पताल का औचक निरीक्षण कर व्यवस्थाओं का जायजा लिया। सीएस अचानक धन्वंतरी ओपीडी पहुंचे, जहां से आईपीडी में कई वार्डों का दौरा किया। इस दौरान CS Pant ने एक दर्जन से ज्यादा जगहों पर मरीजों से अस्पताल की व्यवस्थाओं का फीडबैक लिया। करीब एक घंटे के दौरे में CS Sudhansh Pant अस्पताल की व्यवस्थाओं पर संतुष्ट नजर आए। ये रिपोर्ट देखिए।
मुख्य सचिव sudhansh pant सुबह करीब 9:30 बजे SMS hospital के रजिस्ट्रेशन काउंटर पहुंचे। सीएस के पहुंचने की सूचना मिलने पर SMS medical college प्राचार्य डॉक्टर राजीव बगरहट्टा, अधीक्षक डॉक्टर अचल शर्मा समेत अन्य प्रशासनिक अधिकारी भी पहुंच गए। रजिस्ट्रेशन काउंटर की व्यवस्था से सीएस संतुष्ट नजर आए। फिर CS Pant Dhanvantari OPD block गए, जहां उन्होंने जनरल मेडिसिन, कार्डियोलॉजी, न्यूरोलॉजी समेत अन्य ब्लॉक का दौरा किया। यहां उन्होंने दवाई काउंटर पर व्यवस्थाएं देखी, डॉक्टरों की उपस्थिति की जांच की। यहां कुछ गंभीर मरीजों को पैदल आता देख पंत ने ओपीडी ब्लॉक में व्हील चेयर की संख्या बढ़ाने, ट्रॉली और वार्ड बॉय की संख्या बढ़ाने के निर्देश दिए। CS Sudhansh Pant का SMS अस्पताल का औचक निरीक्षण। पंत ने दिल्ली एम्स और पीजीआई चंडीगढ़ से की SMS की तुलना। कहा, देश भर में SMS अस्पताल का बड़ा नाम है। दिल्ली एम्स में जहां 14,000 मरीज रोजाना ओपीडी में आते हैं, पीजीआई चंडीगढ़ में करीब 12,000 मरीज ओपीडी में आते हैं। वैसे ही SMS अस्पताल में भी 10,000 के करीब चलता है ओपीडी। SMS में मरीजों का जितना दबाव है, उस हिसाब से व्यवस्थाएं ठीक हैं। CS Pant से एनपीए की अनिवार्यता को लेकर मीडिया ने पूछा सवाल। उन्होंने कहा, इसके लिए संबंधित विभाग से बात करनी पड़ेगी। जहां जहां सीएस, वहां साफ सफाई के लिए भागदौड़। CS Sudhansh Pant का SMS अस्पताल का औचक निरीक्षण। सीएस ने एक घंटे के दौरे में ओपीडी में मेडिसिन, कार्डियो, न्यूरोलॉजी समेत अन्य जगहों की व्यवस्थाओं को देखा। साथ ही आईपीडी में ऑर्थो विंग का किया निरीक्षण। जनरल वार्ड के बाथरूम में भी पहुंचे मुख्य सचिव। वहां एक एक नल खोलकर बाथरूम का किया अवलोकन। इसके बाद सीएस ने command centre, life line centre, दवा काउंटरों का निरीक्षण कर व्यवस्थाओं को जांचा। खास बात यह रही कि सीएस अस्पताल में जहां जहां गए वहां सफाई के लिए कर्मचारी आगे आगे दौड़ते नजर आए। मुख्य गलियारे में तो ये स्थिति थी कि गीले पोंछे में से सीएस निकले। SMS अस्पताल का मैनेजमेंट काफी चुनौतीपूर्ण। CS Sudhansh Pant का SMS अस्पताल का औचक निरीक्षण। ओपीडी से लेकर आईपीडी में कई जगहों पर पहुंचे सीएस। अस्पताल में भर्ती मरीजों से भी रूबरू हुए सीएस पंत। करीब एक घंटे के दौरे में अलग अलग फीडबैक पर बोले पंत।
SMS अस्पताल में मरीजों का जिस तरह का है दबाव, उसको देखते हुए यहां प्रबंधन को काफी काम करना पड़ता है। SMS की व्यवस्था काफी बड़ा और चुनौतीपूर्ण काम है। हालांकि मौजूदा स्थिति में यहां व्यवस्थाएं हैं संतोषजनक। सीएस का मजबूत होमवर्क। CS Sudhansh Pant के SMS के औचक निरीक्षण से जुड़ी खबर। जेडीए, परिवहन भवन, जिला कलेक्टर, हाउसिंग बोर्ड और नगर निगम का निरीक्षण कर चुके सीएस पहुंचे SMS। निरीक्षणों के दौरान सीएस के मजबूत होमवर्क की दिखी झलक। अब तक जहां भी गए सीएस, वहां खामियों पर किया सीधे फोकस। SMS के दौरे में भी सीएस ने अधीक्षक से किए कई सवाल। एमआरआई, सीटी स्कैन सेवा में मरीजों की दिक्कतों पर सवाल, साथ ही रात के वक्त मरीजों की सेवाओं पर विशेष फोकस के दिए निर्देश।
सबसे सुखद बात ये रही कि 5-7 जो भी मरीजों से मैंने बात की, सभी संतुष्ट रहे। ये बहुत बड़ी बात है। क्योंकि मैं स्वास्थ्य में केंद्र में भी रहा और देश के अनेकों एम्स से लेके अनेकों अस्पतालों में गया, तो ऐसा बहुत कम होता है कि 5-7 रैंडमली जिन जिन मरीजों से बात की, चाहे वो इंडोर वाले थे चाहे आउटडोर में अपनी बारी का वेट कर रहे थे, सभी संतुष्ट रहे कि साहब हाँ, हमारा इलाज हो जाता है, दवाई के लिए पैसे नहीं देने पड़ते, कोई परेशानी नहीं है।
सीएस के दौरे के बाद अधीक्षक डॉक्टर अचल शर्मा ने कहा कि हमारी कोशिश होती है कि व्यवस्थाएं ठीक रहें, लेकिन ये सतत प्रक्रिया है जिसमें कभी भी खामी निकल सकती है। चिकित्सकों के बाहर प्रैक्टिस करने के सवाल पर डॉक्टर शर्मा ने कहा कि हमारा कार्यक्षेत्र अस्पताल तक ही सीमित है। अगर कोई डॉक्टर अस्पताल में मौजूद नहीं है तो उसकी मॉनिटरिंग हम कर सकते हैं, लेकिन अस्पताल समय के बाद कौन क्या कर रहा यह क्षेत्राधिकार में नहीं है। दिल्ली एम्स, पीजीआई चंडीगढ़ से नहीं हो सकती SMS की तुलना। CS Sudhansh Pant के SMS के औचक निरीक्षण से जुड़ी खबर। अस्पताल अधीक्षक डॉक्टर अचल शर्मा ने कहा, दिल्ली एम्स और पीजीआई चंडीगढ़ मरीजों के लिए रेफरल हॉस्पिटल हैं। वहां रेफरल मरीजों को ही संस्थान में भर्ती किया जाता है, जबकि SMS अस्पताल रेफरल अस्पताल नहीं है। यहां हम किसी मरीज को इलाज के लिए मना नहीं कर सकते, फिर भी हमारी कोशिश रहती है कि मरीज को बेहतर इलाज मिले।
पहले यहाँ पे माननीय मुख्यमंत्री जी का भी दौरा हो चुका है, माननीय हेल्थ मिनिस्टर साहब भी यहाँ पे आके गए और आज चीफ सेक्रेटरी साहब ने भी यहाँ पे दौरा लिया है। इससे पहले मैडम शुभ्रा सिंह जी ने भी आपको पता है यहाँ पे दौरा लिया है। इन सब का प्रयास यही है कि यहाँ की जितनी भी सुविधाएं हैं, यहाँ की जितनी फैसिलिटी, उसका आंकलन करना और अगर कुछ कमी है तो हमारे को सुझाव देना। आज चीफ सेक्रेटरी साहब ने दौरा लिया और उन्होंने ओपीडी से लेकर आईबीडी तक जितना भी है उनकी सबकी सुविधाएं देखी। यहाँ पे सीसीटीवी कैमरे, यहाँ के अटेंडेंस, यहाँ की उपस्थिति को लेकर के संतोष जताया, लेकिन मैं मानता हूं कि इतना बड़ा हॉस्पिटल है, उसमें हम हर चीज़ 100% नहीं कर सकते। कोशिश ज़रूर रहती है जितना हम ज़्यादा से ज़्यादा अचीव कर पाएँ, ज़्यादा से ज़्यादा हम उनको सुविधाएँ दे पाएँ।
मुख्यमंत्री bhajan lal sharma के SMS अस्पताल के औचक निरीक्षण के बाद से जारी सुधार की कवायद पर चीफ सेक्रेटरी sudhansh pant ने मोहर लगाई है। चीफ सेक्रेटरी sudhansh pant आज सुबह SMS अस्पताल का दौरा करने पहुंचे, जहां उन्होंने धन्वंतरी ओपीडी से लेकर आईपीडी में भर्ती मरीजों से फीडबैक लिया। इसके साथ ही दवा काउंटरों समेत अन्य व्यवस्थाओं का भी चीफ सेक्रेटरी ने जायजा लिया। हालांकि इस दौरान कुछ व्यवस्थाओं में सुधार के लिए अस्पताल अधीक्षक को डायरेक्शन भी दिए गए, लेकिन चीफ सेक्रेटरी ने ऑल और व्यवस्थाओं को संतोषजनक बताया। कैमरा पर्सन सुरेंद्र के साथ Vikas Sharma, first India news, Jaipur.